दोस्तों, क्या आप जानते हैं मेंस में आपके मार्क्स कम क्यों आते हैं? दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मेंस एग्जाम में आपको किस प्रकार के प्रश्नों पे अटेम्प्ट करना चाहिए और किस प्रकार के प्रश्नों को छोड़ देना चाहिए? पसीने के स्याही से लिखे हुए पन्ने कभी गोरे नहीं होते, पसीने के स्याही से लिखे हुए पन्ने कभी गोरे नहीं होते। और जो करते हैं लगातार मेहनत पर मेहनत, जो करते हैं लगातार मेहनत पर मेहनत, उनके सपने कभी अधूरे नहीं होते। नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है इन्हीं मुद्दों पे है कि आपको मेंस में किस प्रकार के प्रश्नों पे अटेम्प्ट करना होगा, किस प्रकार के प्रश्नों को छोड़ देना चाहिए और वो कौन-कौन से रीजंस हैं, वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिसके कारण आपके मेंस में आप एक अच्छी राइटिंग लिखते हैं, लेकिन इसके बावजूद, अब राइटिंग का मतलब आपका जो आंसर लिखने का तरीका है वो सही होता है, इसके बावजूद आपके मार्क्स दूसरे छात्रों से कम आते हैं और किसी दूसरे छात्र को आपसे कम आंसर करने के बाद भी या उसकी राइटिंग स्किल आपसे अच्छी नहीं होती, इसके बावजूद भी उसको अच्छे मार्क्स क्यों आ जाते हैं? कहाँ पे डिफरेंस है, किस कारण से वो रेस में आपसे आगे निकलता है, किस कारण से आप रेस में पिछड़ जाते हैं, इन सभी मुद्दों पे हम लोग चर्चा करेंगे। दोस्तों, हम साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले कि आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है उन सभी बच्चों के लिए है जिनकी इंग्लिश बहुत ही अच्छी है, और साथ ही साथ ये जो वीडियो सेशन है ये उन सभी बच्चों के लिए भी है जो इंग्लिश में अपने आप को बहुत वीक समझते हैं, बहुत कमज़ोर समझते हैं, उनको लगता है कि उनसे इंग्लिश नहीं होगा और मेंस के पेपर में इंग्लिश को छोड़ के आ जाते हैं या मैक्सिमम क्वेश्चन वो अटेम्प्ट ही नहीं करते, ऐसे उन सभी बच्चों के लिए है। ठीक है, अर्थात आज का ये जो वीडियो सेशन है ओवरऑल सभी बच्चों के लिए जिनके इंग्लिश जीरो है या जिनके इंग्लिश हीरो है, उन सभी बच्चों के लिए इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट सूचनाएं आपको मिलेगी, बहुत सारे इंपॉर्टेंट जानकारियां आपको आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग देने वाले हैं। इसके वीडियो को शुरू करने के पहले, इस वीडियो को शुरू करने के पहले आइए हम आपको बताते चलें कि देखिए हम लोगों का एक फ्री मेंस टेस्ट सीरीज शुरू हो रहा है, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब ये फ्री है, बिल्कुल फ्री है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी चार्ज इंक्लूड नहीं है। ये कब से शुरू हो रहा है? तो ये शुरू हो रहा है 18 सितंबर से और कब तक चलेगा? तो 30 अक्टूबर तक चलेगा। ठीक है, इस बात को ठीक से समझ लीजिए कि ये आपके लिए कितना हेल्पफुल होने वाला है। जैसा कि दोस्तों आप सब लोग पहले से जानते हैं कि आपका ये जो ऑर्गेनाइजेशन है Competition Community, ये हर साल आपके लिए कुछ ना कुछ नया करता रहता है और विद्यार्थियों के फेवर में हम लोग इस चैनल के माध्यम से हमेशा कुछ ना कुछ उनके वेलफेयर में करते हैं। ठीक है, तो इस बार भी ये 18 सितंबर से लेकर 30 अक्टूबर तक फ्री आपका टेस्ट होगा। किस प्रकार का टेस्ट होगा तो आप सामने देख पा रहे हैं, मेंस का ये टेस्ट सीरीज है।
ठीक है। अब आप जब मेंस का आंसर लिखते हैं तो मेंस के आंसर में आपको जो प्रॉब्लम्स होते हैं, इसके लिए भी हम लोग आपके लिए एक हेल्पफुल वीडियो सीरीज़ लेकर आ रहे हैं। अब ये कब से कब मिलेगा? ये भी बिल्कुल फ्री वीडियो सीरीज़ है। ये कब से कब मिलेगा आपको? तो ये आपको मिल रहा है 1 सितंबर से लेकर 10 सितंबर तक, ठीक है, 1 सितंबर से 10 सितंबर तक। तो दोस्तों इस डेट को आप कॉपी में नोट कर लीजिए, अपने दिमाग में फिट कर लीजिए, ठीक है। एक भी वीडियो आपसे छूटने ना पाए और एक भी टेस्ट सीरीज़ आपसे छूटने ना पाए। हर एक टेस्ट सीरीज़ में आप सभी बच्चे अपीयर हों और अपना जो राइटिंग स्किल है उसको इम्प्रूव करें, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और हम आपको लेकर चलते हैं इसके आगे। देखिए आज के इस वीडियो सेशन में जैसा कि हमने शुरू में ही बताया, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग किसकी चर्चा करेंगे? इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे General English. अब ये General English कहाँ पे आता है तो आप सबको पता होना चाहिए, paper 1 Part 2 में आता है, ठीक है। अब वीडियो सेशन को शुरू करने के पहले हम सबों को, हम सभी विद्यार्थियों को ये पता होना चाहिए कि हमारे सिलेबस में क्या-क्या है, हमारा सिलेबस क्या है। तो आइए सबसे पहले अपने सिलेबस को देखें। ये सब आपके वेबसाइट पे दिया गया है। किसके वेबसाइट पे? तो आपके पीएससी बोर्ड का जो वेबसाइट है उस पे ये इंग्लिश का दिया गया सिलेबस है, ठीक है। अब इसमें देखिए कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन आता है जिसमें एक स्टोरी गिवन होती है और स्टोरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस गिवन होते हैं। दूसरा प्रेसिस राइटिंग आपसे पूछा जाता है, ठीक है, जहाँ पे आप में से मैक्सिमम बच्चे गलती करते हैं करते हैं और मैक्सिमम बच्चे तो छोड़ के आ जाते हैं। आगे बढ़े, ये देखिए rearrangement and correction of sentences, ये आपके ग्रामर का पार्ट होता है, ठीक है, अप्लाइड ग्रामर है ये। सिनोनिम एंटोनिम्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर आपके फिलर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिलर्स यानी फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रिक्त स्थान भरो वाला क्वेश्चन रहता है ये। करेक्शन ऑफ स्पेलिंग, अर्थात कुछ ऐसे वर्ड गिवन होते हैं जिनका स्पेलिंग गलत होता है और आपको उसका करेक्ट स्पेलिंग लिखना होता है, ठीक है। नेक्स्ट वोकेबलरी एंड यूसेज, इसमें क्या गिवन होता है तो इसमें एक वर्ड आपको गिवन होता है, ठीक है, और उस वर्ड का जो भी मीनिंग होता है ये आपको पता होना चाहिए और उस मीनिंग का या उस मीनिंग के सेंस में यूज़ करते हुए ये जो आपको गिवन वर्ड होता है इस वर्ड का सेंटेंस में आपको यूज़ करना होता है, अर्थात आपको एक सेंटेंस लिखना होता है जिस सेंटेंस में इस दिए गए वर्ड का करेक्ट मीनिंग यूज़ किया गया हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ईडियम्स एंड फ्रेजेस भी आता है, ईडियम्स एंड फ्रेजेस भी आता है। ईडियम्स एंड फ्रेजेस के केस में या इस प्रकार के क्वेश्चन में मैक्सिमम केसेस में आप देखेंगे कि आपको फ्रेजल वर्ब दिखाई पड़ता है, हालांकि कभी-कभी ईडियम्स एंड फ्रेजेस भी आपके गिवन होते हैं, ठीक है। तो यदि आपको उनका मीनिंग आता है तो इनका मीनिंग आपको यहाँ पे लिखना भी होता है या कई बार नहीं भी लिखना होता है, लेकिन इसका मीनिंग आपको सेंटेंस में यूज़ करना होता है। फिर उसके आगे देखिए ये टेंस आपको दिखाई दे रहा है, जबकि टेंस कोई पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं है। फिर देखिए प्रीपोजिशन दिखाई दे रहा है, तो प्रीपोजिशन तो आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच है इंग्लिश ग्रामर का। ये देखिए एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस आपको दिखाई दे रहा है, तो ये वॉइस है, वॉइस भी कोई पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं है। और लास्ट में यहाँ देखिए दिया हुआ है पार्ट्स ऑफ स्पीच, इसका मतलब ये है कि जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच या जो भी टॉपिक आपको यहाँ पे सामने दिखाई दे रहे हैं, लाइक टेंस, ये प्रेपोजिशन, इनके अलावा और भी जितने इंग्लिश के पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं उन सभी से क्वेश्चन आते हैं। जैसे इंग्लिश में पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो क्या क्या होता है parts of speech? Noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection. अब इंटरजेक्शन जो है ये आपके किसी भी एग्जाम के सिलेबस में नहीं है, ठीक है, बात समझ में आई? तो आपको पीएससी में इसकी टेंशन नहीं है, ठीक है। अब रही बात नाउन की, तो नाउन से बड़े रेयर केस में क्वेश्चन आते हैं और आता भी है तो कलेक्टिव नाउन से आता है, ठीक है। अदरवाइज अब 2018 के बाद से आपका जो पीएससी का नया सिलेबस है उसमें नाउन से क्वेश्चन नहीं दिखाई पड़ते, ठीक है। अब इनके अलावा कुछ और टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अब ये क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आइए इसकी भी चर्चा हम आपसे करें। और चर्चा करने के पहले हम आपको थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन दिखाते चले, समझाते चले। देखिए ये जो कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन आता है उसका इंस्ट्रक्शन इस प्रकार का होता है, ठीक है। क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन, प्रेसिस का इस प्रकार का, रीअरेंजमेंट का इस प्रकार का, आप इसको ठीक से देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं। सिनोनिम एंटोनिम के क्रमशः इस प्रकार से होते हैं। O W S one word substitution जो है इसका इस प्रकार से। स्पेलिंग करेक्शन का जो आता है, मिस स्पेल्ट वाला जो आता है उसका इस प्रकार से गिवन होता है, ठीक है। और फिर यहाँ से आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए ध्यान दीजिए आप, यहाँ पे फिलर्स दिखाई दे रहा है, फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में आपको दिया गया। अब प्रीपोजिशन से क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका इस प्रकार का इंस्ट्रक्शन होता है, कंजक्शन का इंस्ट्रक्शन इस प्रकार का, प्रोनाउन का इस प्रकार का, टेंस का इस प्रकार का। अब टेंस के इंस्ट्रक्शन देख लीजिए, दो प्रकार के आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। कहने का तात्पर्य ये है कि ग्रामर के सेक्शन से ज़्यादातर क्वेश्चन आपके फिल इन द ब्लैंक्स के सेक्शन में देखने को मिलते हैं, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले हम आपको बता रहे थे कि टेंस और प्रेपोजिशन के अलावा भी जो पार्ट्स ऑफ स्पीच के क्वेश्चन है वो भी आपके एग्जाम में आते हैं। अब जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ कंजक्शन है, यहाँ प्रोनाउन है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इन सबों से क्वेश्चन रहते हैं। यहाँ से आगे चलते हैं, ये देखिए वॉइस का इंस्ट्रक्शन इस प्रकार से गिवन होता है। इससे आगे बढ़ते हैं वोकेबलरी एंड यूसेस, ठीक है। इसमें क्या क्या पूछा जाता है भाई, तो इसी में आता है ईडियम्स एंड फ्रेजेस, इसके इंस्ट्रक्शन इस प्रकार के होते हैं। फिर पार्ट्स ऑफ स्पीच, अब पार्ट्स ऑफ स्पीच में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें जनरली आपको नाउन दिया होता है और उस वर्ड को बोल्ड में, बोल्ड लेटर में लिखा हुआ दिखाई देगा या अंडरलाइन किया हुआ पार्ट होगा, ठीक है, या कुछ उसके, अ, इंस्ट्रक्शन में क्लियर कट इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा कि इस वर्ड का आपको नाउन के रूप में यूज़ करना है या वर्ब के रूप में यूज़ करना है। तो आमतौर पे जो क्वेश्चन अपने एग्जाम में आते हैं वो नाउन टू वर्ब वाले होते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ से हम लोग देखना शुरू करते हैं। देखिए ये आपके पीएससी मेंस 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों यहाँ पे हम आपको बताते चलें कि ये जो क्वेश्चन है इस कैटेगरी का जो क्वेश्चन है, इस कैटेगरी में क्या है भाई, इसमें ऐसा क्या कुछ खास है, तो ये हम आपको बताते चलें। आप यहाँ पे ज़रा गौर फरमाइए, ये डिग्री ऑफ कंपैरिजन आपको दिखाई दे रहा है।
इसके पहले अर्थात 2021 का जो पेपर हुआ, इसके पहले आपके पीएससी के जितने भी मेंस के पेपर हुए हैं उसमें कभी भी डिग्री ऑफ कंपैरिजन का क्वेश्चन नहीं था। डिग्री ऑफ कंपैरिजन का क्वेश्चन इस बार पहली बार पूछ लिया गया, ठीक है। अब देखिए, आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में इंग्लिश को लेके एक फियर होता है, अंग्रेजी हमसे तो ना होगा भाई, ठीक। तो ऐसी मेंटालिटी जिन बच्चों की होती है, हम उनको भी यहाँ समझाना चाहते हैं कि आप भी या आप में से या आपके टाइप के इस मेंटालिटी के जितने भी हमारे बच्चे हैं, वो बच्चे भी इंग्लिश में स्कोर कर सकते हैं। उनको भी इंग्लिश के सेक्शन को स्किप नहीं करना है, छोड़ना नहीं है और 100% करेक्ट आंसर आप करेंगे। कैसे करेंगे, आइए इसकी एक झांकी, एक ग्लिम्स हम आपको इसी सेट पे दिखाते हैं। जैसे देखिए, हम सब लोग बचपन से जानते हैं कि जो एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव में हम लोगों ने डिग्री पढ़ा था, याद कीजिए, आप उसको डिग्री कहिए या डिग्री ऑफ कंपैरिजन कहिए, ठीक है। तो डिग्री हम सबों ने पढ़ा है कि बचपन से कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं, पॉजिटिव डिग्री, कॉम्पैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। अब कॉम्पैरेटिव में याद कीजिए हम लोग क्या यूज़ करते थे, कॉम्पैरेटिव डिग्री के साथ देन का यूज़ करते थे। सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम लोग आर्टिकल द का प्रयोग करते थे। इतनी बात तो आपको याद होगी। अब यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि आपको क्या यूज़ करना है, डिग्री ऑफ कंपैरिजन यूज़ करना है। अब आइए जरा यहाँ पे सामने, यहाँ देखिए बोर्ड के तरफ आप ध्यान से, यहाँ देखिए ये जो सेंटेंस गिवन है इस ऑप्शन नंबर ए में, यहाँ जो सेंटेंस गिवन है, मान लीजिए कि आप में से, हम में से ऐसे कई बच्चे हैं जिसको इसका मीनिंग भी नहीं समझ में आता, जिसको इस सेंटेंस का मीनिंग भी समझ में नहीं आ रहा हो, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, आर्टिकल द लगा हुआ है, ठीक है। क्या लगा है, आर्टिकल द लगा है। और किसका यूज करना है, गुड का। अब जरा ये बताइए गुड का डिग्री क्या है, पॉजिटिव है। कॉम्पैरेटिव क्या होता है, बेटर है। सुपरलेटिव क्या होता है, बेस्ट होता है। तो इस आर्टिकल द का प्रयोग कौन से डिग्री के साथ करते हैं, सुपरलेटिव के साथ करते हैं। तो इसका सुपरलेटिव क्या होगा, इसका सुपरलेटिव होगा बेस्ट। क्या होगा, बेस्ट। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार के सिर्फ यही एक दो क्वेश्चन नहीं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप में से ऐसे वो सारे के सारे बच्चे, आप में से ऐसे वो सारे के सारे बच्चे जो इंग्लिश से डरते हैं, इंग्लिश को छोड़ के भाग जाते हैं, आप सभी से नम्र निवेदन है, आप सभी को मेरा सजेशन है कि आप लोग ऐसी गलती मत कीजिए, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि आपको सिर्फ और सिर्फ वही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जिसमें आपको पूरा कॉन्फिडेंस हो। और कॉन्फिडेंस आएगा क्यों नहीं, देखिए ये 2021 में पूछा गया क्वेश्चन यूं ही बन गया कि नहीं बन गया। तो ऐसे ही आपसे भी क्वेश्चन बनेंगे। इसके आगे भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं। आइए थोड़ा सा आगे चलें और कुछ और नए पैटर्न के क्वेश्चन देखें।
अब देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको एक्टिव पैसिव का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने यहाँ पे कई चैलेंजेस सामने खड़े हो जाते हैं, कई प्रकार के कन्फ्यूजन आपके माइंड में क्रिएट होते हैं। सर हमारी तो इंग्लिश ही वीक है, हम कैसे पहचानेंगे एक्टिव है कि पैसिव है, कैसे इसको एक्टिव से पैसिव, पैसिव से एक्टिव में कन्वर्ट करेंगे। आइए दोस्तों, इसका एक बड़ा ही शॉर्टकट ट्रिक है, टेक्निक है, तरीका है, इसको हम लोग यहाँ पे जानने का प्रयास करते हैं। देखिए क्या है, आपको कहीं भी ये इज एम आर दिखाई दे देगा। अब इतना तो गांव का बच्चा भी समझ सकता है और हमको लगता है कि इस वीडियो को गांव के न जाने कितने बच्चे देख रहे होंगे, शहरी बच्चे तो देखेंगे ही, गांव के भी कई ऐसे बच्चे होंगे जिनके जिनके दिल में तमन्ना होती है कि हम भी डिप्टी कलेक्टर बने, हम भी पीएससी क्रैक करें। तो उन बच्चों को भी ये बातें देखिए समझ में आएगी, आपको तो आएगी ही आएगी। इसके साथ क्या होगा कि यदि इस एम आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रेजेंट हो या वॉज वर के साथ, वॉज वर के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रेजेंट हो, या फिर ये बी हो, ये बिन हो, ये बिंग हो, बी हो, बिन हो, बिंग हो, इनके साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रेजेंट हो, तो ये सारे के सारे होते हैं पैसिव। क्या होते हैं? ये होता है आपका पैसिव का स्ट्रक्चर। यदि ऐसा कहीं भी आपको दिखाई दे तो वो सेंटेंस है पैसिव, अदरवाइज वही सेंटेंस है एक्टिव। ठीक, बात समझ में आ गई। अब आइए एक और कंफ्यूजन होता है। देखिए सेंटेंस का फॉर्मेट आमतौर पे हम सबों को ऐसा ही मिलता है और ये अक्सर एक्टिव का स्ट्रक्चर होता है। किसका? ये होता है एक्टिव का स्ट्रक्चर। अब जब आप एक्टिव को पैसिव में कन्वर्ट करते हैं तो आप क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को इधर लाते हैं, सब्जेक्ट को इधर, सब्जेक्ट आ जाता है इधर, ऑब्जेक्ट आ जाता है इधर, और जब आप पैसिव में लिखते हैं तो इसी के पहले यहाँ पे लगाते हैं बाय, और बीच में यहाँ पे डैश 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 कहानी चलती है। किसकी? वर्ब की कहानी चलती है। एक बात आपको हमेशा याद रखना है, पैसिव बोले तो वर्ब का थर्ड फॉर्म, पैसिव बोले तो वर्ब का थर्ड फॉर्म, पैसिव बोले तो वर्ब का थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब दूसरी बात इसके आगे, जब भी कभी आप एक्टिव को पैसिव में कन्वर्ट करेंगे या पैसिव को एक्टिव में कन्वर्ट करेंगे तो पहचानने का दूसरा तरीका, क्या तरीका है भाई? आप ध्यान दीजिए, किसी भी सेंटेंस में आपको एक्टिव पैसिव पहचानना हो या एक्टिव पैसिव में चेंज करना हो, एक्टिव टू पैसिव या पैसिव टू एक्टिव, ठीक है। आप क्या करेंगे, आप सिंपली जाइए उस सेंटेंस में और उस सेंटेंस में मेन वर्ब को पकड़िए। इस मेन वर्ब का जो रियल डूअर होगा, इस काम को करने वाला, इसका जो वास्तविक, इसका जो सच्चा करता होगा, करने वाला होगा, वो यदि इसके लेफ्ट साइड में लिखा हो, कहाँ लिखा हो, वो यदि इसके लेफ्ट साइड में लिखा हो, इसे कर्ता को हम लोग क्या कहते हैं, सब्जेक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? सब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है।
तो यदि किसी काम का करने वाला जो रियल डूअर है वो यदि इसके लेफ्ट साइड में लिखा है तो यही सेंटेंस होता है एक्टिव में। और यदि किसी भी काम का करने वाला किसी भी मेन वर्ब का, किसी भी मेन वर्ब का जो रियल डूअर होगा, इस काम का करने वाला जो सच्चा इसका कर्ता होगा, वो यदि इसके राइट साइड में हो तो यही सेंटेंस चला जाता है पैसिव में। बात समझ में आ गई? अब आ जाइए यहाँ पे देखिए जरा हम लोग, ये देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, सेल विल दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है, सेल विल। अब सेल विल क्या होता है, मॉडल वर्ब होता है। क्या होता है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब होता है। और किसी भी मॉडल वर्ब का, किसी भी मॉडल वर्ब का यदि आपको एक्टिव से पैसिव बनाना हो तो आप जरा यहाँ पे गौर फरमाइए, ध्यान दीजिए, मॉडल के साथ यदि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा हो तो वही होता है एक्टिव में। कहाँ होता है, वो होता है एक्टिव में। और इसी का जब ये कहाँ होता है, ये होता है एक्टिव में। इसका जब पैसिव बनाना होता है तो पैसिव में हम लोग यूज़ करते हैं modal plus B E B. क्या यूज़ करते हैं, modal plus B E B plus use करते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये कहाँ चला गया, ये चला गया हमारा पैसिव में। बात समझ में आ गई। अब आ जाइए इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में देखिए मेन वर्ब क्या है, तो मेन वर्ब ये है, ठीक है। अब ये देखिए ये मॉडल वर्ब है, मॉडल वर्ब के साथ ये क्या लगा हुआ है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, मतलब ये कहाँ चला गया, एक्टिव में चला गया। दूसरा पहचानने का तरीका, आप इनको चेक कर लीजिए, ये तीन, ये तीन और ये दो, इन आठ में से कोई भी फॉर्मेट यहाँ आपको दिखाई दे रहा है क्या, नहीं दे रहा है, मतलब सेंटेंस का है एक्टिव में। तो क्या करें, हम इसका ये मेन वर्ब पकड़ लिए, क्या पकड़ लिए, मेन वर्ब पकड़ लिए, ठीक है। ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये काम का रियल डूअर हो गया, कर्ता हो गया, ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब इसका जब हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाएंगे तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा योर एप्लीकेशन। देखिए ऑब्जेक्ट को वहाँ से यहाँ ले आए, ठीक है, यही काम करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे your application will be considered, will be considered by us favourably for the vacancy. बात समझ में आ गई। आप में से कुछ बच्चे इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, your application will be considered favourably for the vacancy by us. आप ऐसा भी लिख सकते हैं, दोनों का दोनों बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ज़्यादा बढ़िया है कि आप बाय अस को इसके बाद ही लिख दीजिए, यानी कि ये फेवरेबली के पहले लिखिए, ज़्यादा प्रेफरेबल है, ठीक है। क्योंकि बाद में जब आप लिखना शुरू करते हैं तो इसमें आपका एक आदत डेवलप कर जाता है, हमेशा इसको बाद ही में लिखेंगे, ठीक है। ये जो पार्ट है ये फेवरेबली फॉर द वैकेंसी, ये कहलाता है कॉम्प्लीमेंट। क्या कहलाता है, कॉम्प्लीमेंट कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ इसके बाद आप जो लिखते हैं तो यहाँ पे कई बार गलतियाँ होती हैं, ठीक है, उसके कॉन्सेप्ट अलग है। तो खैर आपके एग्जाम में उतनी बातें पूछी नहीं जाती है। देखिए हमारे पीएससी मेंस में जो इंग्लिश का लेवल है वो सुपरफिशियल लेवल है, बहुत अंदर तक जाके आपको ग्रामर पढ़ने की जानने की कोई ज़रूरत नहीं होती है।
इसके जो बेसिक जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स हैं, सिर्फ इतने पे आधारित आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात समझ में आई? तो ऐसे बच्चे जिनको लगता है कि मेरी इंग्लिश बहुत वीक है, ऐसे बच्चे भी अपना फंडामेंटल लेवल का कॉन्सेप्ट यदि ठीक कर लें तो वो बच्चे भी इंग्लिश में अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन इंग्लिश मीडियम के बच्चे अच्छा खासा बना के भी लगभग सारे क्वेश्चन पे, कुछ एक क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सारे क्वेश्चन पे लगभग बच्चे अटेम्प्ट करते हैं इंग्लिश मीडियम वाले, फिर भी उनको स्कोर कम क्यों आता है, इस पे भी हम चर्चा करेंगे अभी आगे प्रेसिस की तरफ चलेंगे तब। तो चलते हैं यहाँ से आगे। अब आगे के कुछ और सेक्शन को हम लोग सीखें। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, ये पैसिव को एक्टिव में कन्वर्ट करना है। आइए सबसे पहले चेक कर लें। यहाँ पे देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये इज एम आर, ये क्या है, ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो अभी अभी हमने आपको बताया था इज एम आर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म हो, या बी बिन बिंग के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, तो वो रहता है पैसिव में। तो ये कहाँ चला गया, पैसिव में चला गया। तो अब इस तरीके से आप पैसिव को एक्टिव में बना सकते हैं। देखिए, आपका एक और माइंडसेट बना होता है। आपका एक और माइंडसेट क्या है, पैसिव बोले तो बाई, आपकी आंखें सेट हो जाती है, माइंड हमेशा सेट हो जाता है, पैसिव मतलब हमेशा बाई। देखिए, कुछ और वर्ड हैं, कुछ और वर्ड हैं, ज़्यादा नहीं है जो आपके एग्जाम में पूछे जाएं, सात आठ ऐसे वर्ड हैं जिनके साथ पैसिव में बाई का प्रयोग नहीं किया जाता है, पैसिव में बाई का प्रयोग नहीं होता है, बल्कि पैसिव में इनके साथ बाई के स्थान पे कुछ और प्रेपोजिशन यूज किए जाते हैं, जैसे नो। ये देखिए K N O W know, know का मतलब क्या होता है, जानना। अब जब आप इसका पैसिव बनाएंगे तो पैसिव में कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब नोन के साथ आप कभी भी यहाँ बाई का यूज़ नहीं कर सकते, बाई दिया हुआ हो तो गलत है, इसके जगह हमें यूज़ करना होगा टू। तो ऐसे सात आठ वर्ड है, ज़्यादा नहीं है। तो मतलब इतना कम भी पढ़ के हम लोग अपने एक्टिव पैसिव को ठीक कर सकते हैं। अर्थात एक्टिव पैसिव से ये जो चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो एक्टिव से पैसिव, दो पैसिव से एक्टिव, आप इसको ठीक कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि आप यहाँ पे स्कोरिंग कर सकते हैं। ऐसे वो सभी बच्चे जो इंग्लिश में अपने आप को वीक फील करते हैं, जिनका इंग्लिश में कॉन्फिडेंस नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब देखिए अगला क्या है भाई, यहाँ पे बताया गया कि आपको क्या यूज़ करना है, तो आपको यूज़ करना है रिलेटिव प्रोनाउन। क्या यूज़ करना है, रिलेटिव प्रोनाउन यूज़ करना है। अब ये रिलेटिव प्रोनाउन को पहचानेंगे कैसे, आइए कैसे पहचानेंगे, सबसे पहले इसकी चर्चा करें। दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड, अब ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड क्या होता है, जैसे बचपन से हम लोगों ने पढ़ा है व्हाट इज योर नेम, इसमें व्हाट क्या है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड। ठीक है, तो दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, यदि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर शुरू हो क से, किससे, क से, तो ये काम करता है इंटरोगेटिव का। किसका काम करता है, यही काम करता है इंटरोगेटिव का। किसका, इंटरोगेटिव का ये काम करता है। ठीक है, लेकिन दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड हो, यदि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर शुरू होता है ज से, किससे? ज से शुरू होता है, तो इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव। एक दूसरा भी कॉन्सेप्ट है, क्या कॉन्सेप्ट है भाई? तो कहीं भी डब्ल्यू एच वर्ड का इंटरोगेटिव के रूप में यूज किया गया हो, किस रूप में? इंटरोगेटिव के रूप में यूज किया गया हो, तो सेंटेंस के लास्ट में आपको दिखाई देता है क्वेश्चन मार्क। क्या दिखाई देता है? क्वेश्चन मार्क, ठीक है। दूसरा, कहीं भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, इसका यूज यदि रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में किया गया हो तो सेंटेंस के लास्ट में आपको दिखाई देता है फुल स्टॉप। क्या दिखाई देता है? Full stop. बात समझ में आई? चलिए यहाँ से थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट क्या है कि रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में, रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में आपके एग्जाम में जो पूछा जाता है वो रहता है who, which, that, who, which, that, या हुम, हुम और हुज, हुम और हुज। अब इनके बारे में जानिए क्या डिफरेंस है इनके यूज में। इनके बारे में डिफरेंस ये है कि हु का यूज़ करते हैं लिविंग के लिए, विच का यूज़ करते हैं non living, N L for non living, that का प्रयोग करते हैं हम लोग लिविंग और नॉन लिविंग दोनों के लिए, दैट का लिविंग के लिए भी और नॉन लिविंग दोनों के लिए, होम का प्रयोग भी करते हैं लिविंग के लिए, हुज का प्रयोग भी करते हैं लिविंग के लिए। बात समझ में आ रही है दोस्तों? चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं। अब हम लोग इधर के कुछ क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करते हैं। जैसे यहाँ पे आइए, दिस इज द गर्ल. अब मान लीजिए हम दोनों के लिए बता रहे हैं, जिनको इसका मीनिंग समझ में आता है उनके लिए भी और जिनको इसका मीनिंग नहीं समझ में आएगा उनके लिए भी। दिस इज द गर्ल, ये वही लड़की है, केम फ्रॉम स्पेन, जो स्पेन से आई है, ठीक है। अब देखिए जो आ गया, जो स्पेन से आई है, तो यहाँ पे गर्ल क्या है? लिविंग है, उसके लिए हम लोग क्या यूज़ कर लेंगे? हु का यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब ऐसे बच्चे जिनको इसका मीनिंग भी समझ में नहीं आता है, जिसको इसका मीनिंग भी समझ में नहीं आता है, उनके लिए अब देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन गिवन है, हमें क्या यूज़ करना है, तो हमें यूज़ करना है रिलेटिव प्रोनाउन, ठीक है। अब आ जाइए सिंपली आप इसको पकड़िए, ये गर्ल, गर्ल लिविंग या नॉन लिविंग, लिविंग या नॉन लिविंग, सबसे पहले इसकी चर्चा करें। अब आपको लिविंग और नॉन लिविंग में भी आप में से कुछ बच्चे कह सकते हैं सर इसमें भी हमें बहुत कन्फ्यूजन होता है। अब हम आपको बताते चलें, सबसे ज़्यादा इन तीनों का यूज़ आपको देखने को मिलता है। अब आपके मन में आएगा कि इसका क्या करें सर, हुम का, हुज का, ये भी तो लिविंग के लिए आता है। हुज का यूज़ करते हैं संबंध बताने के लिए। क्या बताने के लिए? संबंध या अधिकार बतलाने के लिए। जैसे ये किसका पेन है ऐसा अगर पूछा जाए तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं हुज, ठीक है। इंटरोगेटिव में भी और रिलेटिव में भी। ये किसका पेन है, इंटरोगेटिव हो गया, हुज का यूज़ करेंगे। और ये जिसका भी पेन है वो व्यक्ति यहाँ पे अनुपस्थित है, ठीक है। यहाँ पे फिर यूज़ करेंगे हुज, यहाँ पे हुज का यूज हो गया फिर से संबंधी अधिकार बतलाने के लिए। लेकिन हुज को हिंदी में ट्रांसलेट करने पे उसका फर्स्ट लेटर किससे शुरू हो रहा है, ज से हो रहा है, तो ये है रिलेटिव, ठीक है। बात समझ में आई।
हुम का यूज करते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव केस में। कहाँ करते हैं? ऑब्जेक्टिव केस में करते हैं। किस केस में? तो ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है। हु का यूज करते हैं सब्जेक्टिव केस में। सब्जेक्ट यानी कि सब्जेक्टिव केस यानी सब्जेक्ट के रूप में, सब्जेक्ट यानी कि सब्जेक्ट यानी कि किसी काम का करने वाला। तो आप जरा ध्यान दीजिए कैसे पहचानेंगे कब सब्जेक्टिव होता है कब ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको हु का यूज़ करना हो या हुम का यूज़ करना हो, यहाँ पे मान लीजिए आपके मन में कन्फ्यूजन आ गया कि सर हम हु का यूज़ करें या हुम का यूज़ करें। वेरी सिंपल, जहाँ पे इसमें आपको कन्फ्यूजन आ जाए, जहाँ पे इसमें आपको कन्फ्यूजन आ जाए आप चेक कर लीजिए इसके बाद यहाँ पे कोई वर्ब लिखा है या नहीं लिखा है। इसके तुरंत बाद यदि यहाँ पे कोई वर्ब लिखा हुआ है, यदि तुरंत बाद यहाँ पे कोई वर्ब लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, कोई वर्ब लिखा हुआ है, यदि यहाँ वर्ब प्रेजेंट है तो आप यूज़ करेंगे हु का। किसका यूज़ करेंगे? हु का यूज़ करेंगे। फिर मन में डाउट आएगा तो हुम का यूज़ कब करेंगे सर, आइए इसको भी सिखाते हैं। देखिए कहीं भी आपको यदि हु या हुम में कंफ्यूजन क्रिएट हो और इसके बाद आप देखिए यहाँ पे कोई भी नाउन या प्रोनाउन लिखा हो, कोई भी नाउन या प्रोनाउन लिखा हो, इसके बाद इधर कोई वर्ब आए, ठीक है, तो ये वर्ब आया कि नहीं आया इसको आप भूल जाइए, आप सिर्फ इसको चेक कीजिए हु या हुम जहाँ कहीं भी आपको यूज़ करना है, इसके तुरंत बाद यदि यहाँ पे कोई नाउन या प्रोनाउन है, ये यदि प्रेजेंट है तो आप यूज़ करेंगे हुम का, हु का यूज़ आप नहीं करेंगे। बात समझ में आ गई दोस्तों, ठीक है। अब जरा यहाँ देखिए तो ये क्या है, केम क्या है, तो ये वर्ब है। अब वर्ब के पहले हमें यूज़ करना है, अब वर्ब के पहले हमें यूज़ करना है और गर्ल क्या है, लिविंग है। मान लीजिए हमको सेंटेंस का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, तो भी हम ऐसे क्वेश्चन को 200% करेक्ट बनाएंगे, बिल्कुल करेक्ट। कैसे? अब ये लिविंग है, अब लिविंग के लिए क्या यूज़ करेंगे, ये कोई संबंध अधिकार बतला रहा है क्या, नहीं बतला रहा है, ठीक है। आप सिंपली चेक कीजिए, इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे वर्ब लिखा हुआ है, तो वर्ब के पहले हम क्या यूज़ करेंगे, तो हम लगा देंगे यहाँ पे हु, क्या लगा देंगे, हु लगा देंगे। आप देख पा रहे हैं दोस्तों कितने आसान तरीके से ऐसे उन सभी बच्चों का इंग्लिश भी कुछ स्कोरिंग हो सकता है, ऐसे वो सभी बच्चे भी इंग्लिश में कई क्वेश्चन ठीक कर सकते हैं जिसको अब तक इंग्लिश में डर लगता रहा हो, इंग्लिश का फोबिया हो, इंग्लिश हमसे ना होगा भाई, छोड़ दे, भाग जा, ठीक है। चलिए, तो डरने की कोई बात नहीं है जब तक Competition Community आपके साथ है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब देखिए यहाँ पे, इस यहाँ पे क्या फिल करना है, तो आपको फिल करना है प्रीपोजिशन। क्या फिल करना है, आपको फिल करना है प्रीपोजिशन। यहाँ पे देखिए प्रीपोजिशन से किस किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रीपोजिशन, पहला कौन सा, तो पहला आता है कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रीपोजिशन। अब ये कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रीपोजिशन क्या होता है, जैसे आपने बचपन से पढ़ा है कि इन का प्रयोग करते हैं बड़े शहरों या स्थानों के साथ, एट का प्रयोग करते हैं छोटे शहरों या स्थानों के साथ, ऑन का मतलब होता है ऊपर, जैसे the book is on the table, इस तरीके का आपने पढ़ा। तो पहला ये आता है कॉन्सेप्ट बेस्ड। दूसरा क्या आता है, दूसरा आता है आपका फिक्स प्रीपोजिशन। क्या आता है? ये आता है आपका फिक्स प्रीपोजिशन, ठीक है। अब ये फिक्स प्रीपोजिशन क्या होता है भाई, ये भी हम आपको बताते चले। जैसे देखिए आप डील वर्ड सुने होंगे, D E A L deal, हम यहाँ पे सामने लिख भी देते हैं, आपने ऐसा पढ़ा होगा। ये डील है, ये एग्री है, ठीक है। तो इनके साथ फिक्स है। एग्री के साथ क्या आता है? विथ आता है या टू आता है। डील के साथ क्या आता है? इन आता है या विथ आता है। बस उनका कंडीशन है, उसको चेक कर लेना है, ठीक है। बात समझ में आई। जैसे कुछ और एग्जाम्पल ले लें, जैसे ये देखिए A double C U S C accuse, accuse के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ लगाते हैं। क्या लगाते हैं? ऑफ लगाते हैं। बात समझ में आई। इस तरीके का जो कंडीशन बनता है जिसमें प्रीपोजिशन उस वर्ड के साथ हमेशा फिक्स होता है वही आएगा, उसके अलावा कोई दूसरा नहीं आएगा। इसको हम लोग कहते हैं फिक्स प्रीपोजिशन। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं फिक्स प्रीपोजिशन, ठीक है। अब देखिए यदि आप कभी ध्यान दिए होंगे तो आपने देखा होगा कि सस्पिशन ऑफ कैरिंग ड्रग्स, तो कोई सामान कैरी करने, ले आने, ले जाने के आरोप में, के संदेह में किसी को कभी गिरफ्तार कर लिया जाता है। अक्सर आप न्यूज़ में सुनते रहते होंगे कि जैसे आर्यन खान का केस हुआ था, ठीक है, आपने सुना होगा। तो किसी चीज़ को ले जाने ले आने के शंका के आधार पे पुलिस उसको अरेस्ट करती है, पकड़ती है। तो ऐसे सिचुएशन में ये जो संदेह होता है, सस्पिशन होता है, इसके साथ फिक्स प्रीपोजिशन है। क्या फिक्स है भाई? तो यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं ऑन का, on suspicion of carrying something, on suspicion of carrying something. आप कॉपी उठाइए और इसको नोट कर लीजिए, कॉपी उठाइए, पेन उठाइए, इसको नोट कर लीजिए, इसको रट्टा मार लो भाई, याद कर लो, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, ये देखिए टॉप ऑफ क्लास, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं at, at the top of class, at the top of class. बात समझ में आई? At the top of class हो या at the top of something, कुछ भी हो, इसके साथ हम लोग लगाते हैं एट। तो इसको आपको याद करना होगा, रटना होगा। तीसरे टाइप का जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो होता है आपका फ्रेजल वर्ब। क्या होता है? ये होता है फ्रेजल वर्ब, जो आपके वोकैब के सेक्शन में आपसे पूछा जाता है, ठीक है, जिसका आपको सेंटेंस में यूज़ करना होता है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ऐसे क्वेश्चन को या ऐसे कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोगों ने अब तक बनाना सीखा। यहाँ पे आइए, देखिए यहाँ पे आपको क्या फिल करना है, तो यहाँ आपको फिल करना है कंजक्शन। अब जरा देखिए पहला जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ये टॉलर, तो इसके साथ तो आप जानते हैं टॉलर के साथ क्या यूज़ करेंगे, तो टॉलर सबसे पहले है क्या, कॉम्परेटिव, कॉम्परेटिव के साथ क्या लगाते हैं, ध्यान लगाते हैं, काम खत्म। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, एक और question, you can not pass, आप पास नहीं कर सकते, ठीक है, आप एग्जाम में पास नहीं कर सकते। यू स्टडी, यानी कि जब तक कि आप स्टडी नहीं करेंगे तब तक आप एग्जाम में पास नहीं करेंगे। बात समझ में आई? कुछ इस तरह की बात यहाँ पे बताई गई है। तो अब जरा ध्यान दीजिए, ये कंडीशन बतला रहा है कि नहीं बतला रहा है। कंडीशन बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं अनलेस का। किसका? अनलेस।
करते हैं कि नहीं करते? आप अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। जब तक तुम चाय पियोगे मैं कप धो लेता हूँ, हाँ या ना। जब तक तुम आओगे या जब तक तुम अभी बाहर निकलोगे, ऑफिस के लिए जाओगे, कहीं और जाओगे, जब तक तुम ये काम करोगे तब तक मैं ये काम कर लेता हूँ, ठीक है। जब तक तुम एग्ज़ाम में, जब तक तुम हार्ड वर्क नहीं करोगे परीक्षा में पास नहीं होगे। जब तक तुम टाइम पे नहीं निकलोगे ट्रेन नहीं पकड़ सको, नहीं पकड़ सकोगे। ऐसे कंडीशन बतलाने वाले वर्ड के लिए या ऐसे कंडीशन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं क्या, अनलेस का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ गई। यानी कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ग्रामर के जितने भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे पूछे जा रहे हैं आपके प्रीवियस ईयर में, ये सब के सब कैसे पूछे जाते हैं, एकदम हल्के हल्के आसान से, ठीक है। तो थोड़ा बहुत पढ़िए और थोड़ा बहुत एकदम फंडामेंटल पढ़ के एकदम स्मूथ वे में पढ़ना है भाई, बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं। और स्मूथ वे में थोड़ा थोड़ा पढ़ के ही आप अच्छा खासा नंबर ला सकते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट आगे, अब यहाँ से देखिए सिनोनिम एंटोनिम के क्वेश्चन आ गए। अब इसको बनाने के लिए क्या करना होता है, तो इसके लिए हम लोगों को वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। पता है तभी बनेगा, नहीं पता है तो नहीं बनेगा। अब यहाँ पे आप में से कई बच्चे गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं भाई? देखिए जैसे ये प्रोक्योर मतलब किसी चीज़ को कठिनाई से ढूंढ पाना, किसी चीज़ को कठिनाई से पता लगाना, किसी चीज़ का कठिनाई से मिलना, ठीक। अब इसका यदि आंसर करना है, क्या आंसर करना है, तो सिनोनिम करना है, अर्थात सेम मीनिंग हमें बताना है। अब इसका आप में से कई बच्चे क्या करते हैं, तो कई बच्चे सबसे पहले इसका आंसर हम लोग लिखें, एक दो लिख के देखते हैं किस तरीके से आपको जो भी आंसर लिखना होता है सिनोनिम्स का, एंटोनिम्स का, या वोकैब यूसेज से जो भी आप आंसर लिखते हैं, सेंटेंस जो आप फ्रेमिंग करते हो वहाँ पे एकदम ईजी सेंटेंस, ईजी सेंटेंस, छोटे छोटे सेंटेंसेस का आपको प्रयोग करना है, ठीक है। बड़ा बड़ा सा सेंटेंस आप यूज़ करेंगे उसमें एरर बनने के आपके चांसेस ज़्यादा होते हैं। और तो और आपको कभी भी भारी भरकम शब्दों का प्रयोग नहीं करना है, नए शब्दों का प्रयोग नहीं करना है, जो आप में से कई ऐसे बच्चे जिनका इंग्लिश अच्छा होता है, ठीक है, इंग्लिश बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, तो ऐसे कई बच्चे होते हैं जो न्यूज़पेपर, मैगज़ीन वगैरह वगैरह का कोई नया वर्ड उठा के वहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। आप इससे बिल्कुल बच के रहिए, क्योंकि जो भी व्यक्ति आपका कॉपी चेक कर रहा होता है, तो जो आपका कॉपी चेक कर रहा होता है वो आपके तरह अपडेटेड स्टूडेंट नहीं होता। बात समझ में आ रही है? तो वो अपने टाइम में जो पढ़ा था उनकी जानकारी उस टाइम तक जो थी उसी के आधार पे वो आज भी काम कर रहे होते हैं। और जैसे ही उनको कहीं कोई नया वर्ड दिखाई पड़ता है वो तुरंत उसको क्रॉस कर देंगे, काट देंगे। बात समझ में आई? जैसे प्रोक्योर, तो इसका आंसर हम क्या लिख सकते हैं? हम इसका आंसर लिख सकते हैं फाइंड। क्या लिख सकते हैं? फाइंड, ठीक है, फाइंड। इस तरीके से आपको एक से दो सिनोनिम्स या एंटोनिम्स लिखने की ज़रूरत होती है, ठीक है। हम लिख सकते हैं ऑब्टेन। क्या लिख सकते हैं? ऑब्टेन, ठीक है। अब इसके लिए आपको इसका कोई नया डिफ़िकल्ट वर्ड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, कोई फ्रेजल वर्ब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं।
ये था सिनोनिम्स। अब इसी तरीके से एंटोनिम्स को भी हम लोग बनाते हैं। जैसे यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए इस डेफर का मीनिंग क्या होता है, तो डेफर का मीनिंग होता है to postpone, to stop, to suspend, ठीक है, टू स्टॉप, टू सस्पेंड। अब जरा ध्यान दीजिए, इसका अपोजिट हम लोगों को लिखना है, तो अपोजिट क्या लिख सकते हैं, स्टार्ट, इनिशिएट, ठीक है, इस तरीके से एकदम आसान आसान शब्दों का आपको प्रयोग करना है, भारी भरकम शब्दों का प्रयोग नहीं करना। अब आप में से कुछ बच्चे क्या करते हैं, सर इसका मीनिंग तो कॉल ऑफ भी होता है ना, ये देखिए आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसी गलतियां करते हैं और ऐसे वो सारे बच्चे मैक्सिमम चांसेस में इंग्लिश मीडियम वाले होते हैं और यहीं पे इंग्लिश मीडियम का बच्चा पिट जाता है। ये तो बात केवल अभी वोकैब तक में आई है, अभी आगे आने दीजिए प्रेसिस में आपको कैसे कम मार्क्स मिलते हैं। आप अच्छा लिखते हैं, आपकी इंग्लिश अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, इसके बावजूद आप कहाँ पे पिट जाते हैं, क्यों आपको कम नंबर मिलते हैं और कैसे आप अच्छा नंबर ला सकते हैं, इस पे भी हम वहाँ पे चर्चा करेंगे, ठीक है। अब देखिए, तो आप यदि यहाँ पे लिख दें कॉल ऑफ, अब ये कॉल ऑफ का मतलब भी वही होता है जो डेफर का मीनिंग होता है, टू सस्पेंड, टू स्टॉप। बात समझ में आ रही है। अब ये जैसे ही आप लिख देंगे, अब ये आपके एग्जामिनर के मूड पे डिपेंड कर गया, वो चाहे अगर लिबरल पर्सन है तो इसको सही करेगा, अदरवाइज 99% केसेस में इसको गलत कर दिया जाता है। तो दोस्तों आप सही जानते हुए भी, सही चीज़ों का प्रयोग करते हुए भी आप यहाँ पे ज़रा देखिए कि आप आंसर सही किए हैं, बट ये वर्ड टू वर्ड आप आंसर नहीं किए। आपने क्या यूज़ कर लिया, आपने यूज़ कर लिया फ्रेजल वर्ब का, और जैसे ही आप फ्रेजल वर्ब का यूज़ कर लिए, ईडियम एंड फ्रेजेस का यूज़ कर लिए, जो सेम मीनिंग को एक्सप्रेस करता हो, आपका कॉपी चेक करने वाला व्यक्ति सीधा इसको क्रॉस कर देगा। बात समझ में आ रही है? तो आपको एक पॉइंट मिल गया। ऐसे उन बच्चों को एक अपना लॉजिक समझ में आया जहाँ पे वो बच्चे पिटते हैं, जहाँ पे उनका स्कोर कम हो जाता है, जिसके कारण उनका स्कोर कम हो जाता है। अब आइए इसके आगे हम आपको लेकर चलते हैं। यहाँ पे देखिए आपको क्या करने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए ये क्या है, तो ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। किसका? वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ये काफ़ी आसान सेक्शन होता है। इसका थोड़ा बहुत लिस्ट आप यदि रट्टा मार लेते हैं तो आप चाहे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हों या हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हों, ठीक है, आपसे ये क्वेश्चन 200% केस में करेक्ट बनेंगे, 200% केस में करेक्ट बनेंगे और यहाँ पे आप फुल स्कोर ला सकते हैं, ठीक है। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे, a book that contains information on various subjects. तो इसको क्या कहते हैं भाई, एक ऐसा बुक जिसमें अलग-अलग सब्जेक्ट के बारे में उसका संकलन होता है, उसकी जानकारी होती है, क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं विकीपीडिया। क्या कहते हैं इसको, कहते हैं विकीपीडिया, ठीक है। अब यदि आप यहाँ पे विकीपीडिया लिख दिए तो आपका एक नंबर तय।
मतलब ये जो सेक्शन होता है ये मैथ के तरह स्कोरिंग सेक्शन होता है। जैसे बचपन में आपको कहा जाता था ना कि मैथ क्या है भाई, स्कोरिंग पेपर है, ठीक है। जितना आप सही करेंगे उतना, जितना आप सही बना के आएंगे उसके फुल मार्क्स आपको मिलते थे। ओके, इन द सेम इसका भी ऐसा ही होता है। तो थोड़ा बहुत इसका लिस्ट होता है, आप यदि इसको याद कर लें, यानी कि मैक्सिमम 10 से 20 पेज का, ठीक है। तो 20 पेज यदि आप याद कर लेते हैं तो आपके पीएससी में उससे बाहर एक भी OWS का क्वेश्चन नहीं जाने वाला है, ठीक। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए ये क्या है भाई, तो ये देखिए ईडियम्स एंड फ्रेजेस है। ये क्या है, तो ये हमारा idioms and phrases, idioms and phrases, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे आप देखिए बटरफ्लाई इन माई स्टमक। अब स्टमक क्या होता है, पेट होता है। स्टमक क्या होता है, पेट। माई का मतलब मेरा, इन का मतलब मैं, बटरफ्लाई मतलब मधुमक्खी, आप जानते हैं। जरा आप ध्यान दीजिए, हम लोग बचपन से अब तक यूज़ करते आते हैं, जब कभी बहुत भयानक भूख लगी होती है, कुछ दिमाग काम नहीं कर रहा होता है, नहीं तो आपसे पूछा जाता है क्या हो रहा है भाई, तुम्हारा दिमाग काम क्यों नहीं कर रहा है, क्या बताएं भाई, मेरे पेट में भयानक चूहा कूद रहा है, ठीक है। मतलब कि आप बहुत ज़्यादा भूखे हैं। अब बहुत ज़्यादा जब आपको भूख लगी हो तो आपका दिमाग काम करेगा क्या, नहीं। अब आप हो जाते हैं नर्वस। कैसे हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं। तो बटरफ्लाई इन माई स्टमक का मीनिंग होता है नर्वस, परेशान, कंफ्यूज्ड, पजल्ड, ठीक है। अब यहाँ पे एक और आसान सा रोज़, रोज़ तो आप बहुत याद करते हैं भाई, वैलेंटाइन डे आता है, 14 फरवरी आता है, तो बहुत याद आता है आप सभी को। अब बेड का मतलब होता है बिस्तर। अब मैंने सोचिए कि बेड हो, बिस्तर हो और उस पर गुलाब बिछा हुआ हो, नहीं कब वो दिन आए, और वो दिन जब भी आता है तो वो दिन कैसा होता है, बड़ा मज़ेदार होता है भाई, ठीक है, बहुत आसान होता है, हाँ या ना आप याद करके देख लीजिए, ठीक है। चलिए, तो बेड ऑफ रोजेस का मीनिंग क्या होता है, बेड ऑफ रोजेस का मतलब होता है बहुत आसान। कैसा होता है, इजी, कंफर्टेबल, स्मूथ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको करना क्या होता है कि इस ईडियम एंड फ्रेजेस का जो भी मीनिंग होता है उसके आधार पे आपको एक सेंटेंस फ्रेम करना है, जिस सेंटेंस में आपको इसका मीनिंग लिखना होता है, ठीक है। जैसे आप आनंद कुमार का नाम सुने, सुपर 30 वाले पटना के आनंद कुमार, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब उनके लिए मैथ कैसा सब्जेक्ट है, वेरी इजी, ठीक है। तो हम उनके लिए कह सकते हैं, या हम सब लोग उनके लिए कह सकते हैं कि फॉर हिम या फॉर मिस्टर आनंद कुमार, ठीक है, mathematics is a bed of roses, mathematics is a bed of roses, उनके लिए मैथ बहुत आसान है। बात समझ में आई। इस तरीके से आपको एकदम छोटे छोटे, एकदम सिंपल सिंपल सेंटेंसेस का प्रयोग करना होता है, न कि आप भारी भरकम शब्दों का प्रयोग करें, भारी भरकम सेंटेंसेस का, बड़े बड़े सेंटेंसेस का प्रयोग करेंगे उसमें एरर बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो नंबर मिलने के जगह आपके नंबर कट जाएंगे। बात समझ में आई, आपका आंसर ही गलत हो जाएगा, आप स्कोर खड़ा करेंगे कहाँ।
तो ऐसे बच्चे जो इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं या ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश अच्छी होती है, ठीक है, वो यहाँ पे ज़रूर अटेम्प्ट करते हैं। हालांकि यहाँ पे हिंदी मीडियम के बच्चे भी अटेम्प्ट करेंगे, करना उनको भी चाहिए। थोड़ा सा ट्रांसलेशन का आपको प्रैक्टिस कर लेना है, छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाने का आपको प्रैक्टिस कर लेना है, फिर आप भी ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है कि तभी अटेम्प्ट करना भाई जब आपको एक्यूरेसी हो, जब आपको कॉन्फिडेंस हो। अनाप शनाप कुछ भी लिखने से बचिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम। देखिए यहाँ पे क्या करना होता है, तो यहाँ पे आपको सेंटेंस गिवन होता है और इस सेंटेंस में आपको क्या करना होता है, इस सेंटेंस में आपको ग्रामर का एरर ढूंढना होता है और जहाँ पे गलती हो उसको ठीक करके इसी सेंटेंस को रीराइट करना होता है, फिर से लिखना होता है। जैसे एक आसान सा कॉन्सेप्ट हम आपको याद दिलाते चले। देखिए बचपन से आपने पढ़ा था कि यदि कोई भी दो नाउन, आपने बचपन से पढ़ा था, क्या पढ़ा था भाई, कोई भी दो सिंगुलर नाउन आपस में एंड से कनेक्टेड हो, कोई भी दो सिंगुलर नाउन आपस में एंड से कनेक्टेड हो और आर्टिकल का प्रयोग, किसका प्रयोग, आर्टिकल का प्रयोग यदि सिर्फ पहले वाले के साथ किया जाए तो इस सिचुएशन में यहाँ आने वाला वर्ब कैसा रहता था, ये वर्ब हम लोग लिखते थे सिंगुलर, याद कीजिए, हाँ या ना, क्योंकि इससे एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध होता था, ठीक है। और यदि आर्टिकल का प्रयोग दोनों के साथ किया जाए, दोनों ही नाउन के साथ आर्टिकल का प्रयोग किया जाए, तो इस कंडीशन में यहाँ जो वर्ब यूज करते थे ये वर्ब हम लोग रखते थे प्लूरल, क्योंकि यदि दोनों नाउन के साथ अलग-अलग आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है तो इससे दो अलग-अलग व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध होता है। बात समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, इस क्वेश्चन में ये अंकल नाउन है, ये मेंटर नाउन है, ये दोनों एंड से जुड़ा हुआ है और इसके पहले माई लगा है। अब देखिए यहाँ पे हम आपको एक बात बताते चले, जो कॉन्सेप्ट ये आर्टिकल का आप बचपन से जानते आ रहे हैं, इसी प्रकार का कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है, सेम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं हम लोग डिटर्मिनर्स के साथ। अब ये डिटर्मिनर्स क्या होता है, तो डिटर्मिनर्स में हम लोग मुख्य रूप से यूज़ करते हैं, जो आपके एग्जाम में दिखाई पड़ता है उसमें मुख्य रूप से दो बातें होती हैं। आर्टिकल का प्रयोग आपको देखने को मिलता है, किसका, पहला आर्टिकल का प्रयोग, और दूसरा आपको देखने को मिलता है पॉसेसिव एडजेक्टिव। अब एडजेक्टिव क्या होता है, जो नाउन के पहले आता है। एडजेक्टिव क्या होता है, जो नाउन के पहले आता है, ठीक। तो जो नाउन के पहले आता है और नाउन के पहले आकर उस नाउन पर किसी का अधिकार बतलाए, जैसे यहाँ देखिए माई अंकल, मेरे अंकल, तो मेरे या मेरा, उसका, उसकी, तुम्हारा, ठीक है, ये सब क्या है, ये सब पॉसेसिव है, ठीक है। अब सेम कॉन्सेप्ट, अब सेम कॉन्सेप्ट है दोनों का।
इसको बताने के लिए हम क्या करें भाई, तो इसके लिए हम आपको यहाँ पे फिर से बोर्ड की तरफ लेकर चलते हैं और आइए यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करें। तो इन द सेम वे यदि किसी भी डिटर्मिनर का प्रयोग किया जाए, डिटर्मिनर का यहाँ पे प्रयोग किया गया हो, तो किसी भी डिटर्मिनर का यदि यहाँ पे प्रयोग किया गया हो, किसी भी डिटर्मिनर का यदि यहाँ पे प्रयोग किया गया हो, किसी भी डिटर्मिनर, डिटर्मिनर का मतलब कोई भी पॉसेसिव एडजेक्टिव हो, ठीक है, या कोई आर्टिकल हो, इसका प्रयोग सेम सेम कॉन्सेप्ट काम करता है डिटर्मिनर के साथ, ठीक है। तो सेम आ गया डिटर्मिनर, यहाँ हम डिटर्मिनर के लिए सिर्फ डी लिख रहे हैं। यदि केवल एक नाउन के साथ, पहले वाले नाउन के साथ डिटर्मिनर हो तो वर्ब कैसा रहेगा, वर्ब रहेगा सिंगुलर। और यदि डिटर्मिनर का प्रयोग दोनों ही नाउन के साथ किया गया हो, दोनों ही नाउन के साथ किया गया हो, तो इस केस में यहाँ जो वर्ब यूज़ करेंगे ये वर्ब कैसा रहेगा, तो ये वर्ब रहेगा हमारा प्लूरल। कैसा रहेगा, ये वर्ब हो जाएगा हमारा प्लूरल, ठीक है। अब ऊपर शायद आपको दिखाई ना दे इसलिए हम यहाँ पे नीचे लिख रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब आ जाइए इस क्वेश्चन में, यहाँ देखिए अंकल हो गए, ये मेंटर हो गए, दोनों एंड से कनेक्टेड है। अब ये डिटर्मिनर है, डिटर्मिनर कहाँ पे आया है, दोनों के साथ या केवल पहले वाले के साथ, तो दिख रहा है क्वेश्चन में केवल पहले वाले के साथ। तो इस कंडीशन में हमारा ये जो वर्ब होगा, वर्ब रहेगा सिंगुलर, अतः इसलिए हमें यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर लिखना होगा my uncle and mentor is helping me. बात समझ में आ गई दोस्तों। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसी तरीके से और भी छोटे-छोटे एकदम साधारण साधारण रूल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब इसके आगे आते हैं, यहाँ पे देखिए ये क्या है भाई, तो ये सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है। इसको बनाने के लिए आपकी रीडिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। अदरवाइज इसमें पंगा मत लेना भाई, ठीक है। तो ऐसा कोई भी कैंडिडेट जिसका अंडरस्टैंडिंग अच्छा नहीं हो, हालांकि अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है तो आपके पास अभी से सफिशियंट टाइम है, आप डेली कुछ ना कुछ रीडिंग डालिए, डेली कुछ ना कुछ छोटे-छोटे सेंटेंसेस पढ़िए, छोटे-छोटे आर्टिकल्स को पढ़िए, धीरे-धीरे आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी, आपका वोकैब भी अच्छा होता है। और यदि आपकी रीडिंग हैबिट या रीडिंग स्किल आपका अच्छा हो जाता है तो ये आपके पैसेज बनाने में आपकी मदद करता है, ये आपके प्रेसिस में आपकी मदद करता है। आपका वोकैब का जो क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें फ्रेज का या ईडियम अनफ्रेज का या फ्रेजल वर्ब का या वर्ड पे आधारित आपको सेंटेंस लिखना होता है, इन सभी सेक्शंस में ये आपकी मदद करेगा, ठीक है। तो थोड़ा-थोड़ा मेहनत कीजिए, आधे एक घंटे थोड़ा सा पढ़ लिए कीजिए, आधे एक घंटे डेली यदि आप पढ़ना शुरू कर दें तो मेंस में आपकी इंग्लिश अच्छी हो जाएगी, ठीक है, गारंटेड है भाई। लेकिन कंटिन्यूटी के साथ, ऐसा नहीं कि आज जोश में आ गए, अजीत सर ने कह दिया आज जोश में आ गए, आज तूफान खड़ा कर देंगे इंग्लिश का, ठीक है। तो आज जोश में आ गए और खूब दिन भर पढ़ते रहे, दो चार दस दिन पढ़िएगा, ग्यारहवें दिन होते होते, बारहवें दिन होते होते, या एक महीना के पहले आप जाके कसम खा लीजिएगा अब इसके बाद इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, और जो पढ़िए, जितना पढ़िए उससे ज़्यादा रिवीजन कीजिए, जितना पढ़िए उससे ज़्यादा रिवीजन कीजिए, अदरवाइज इंसान भूल जाता है, ठीक है। चलिए अब इसमें देखिए आपको क्या करना होता है, तो ये पूरा कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग बेस्ड सेक्शन है। यहाँ पे इंग्लिश मीडियम के बच्चे या ऐसे बच्चे जिनकी अंग्रेजी अच्छी होती है, ऐसे वो सारे बच्चे यहाँ पे आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको भी ध्यान रखना है भाई, ठीक है, होश में बेहोश नहीं होना है और होश में बेहोश होकर गलती नहीं करना है, ठीक है। चलिए देखिए एक क्वेश्चन हम यहाँ पे बना के दिखाते हैं, जैसे ये बीच वाले क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करें। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़े, exploiting ground water, ground water मतलब अंडरग्राउंड वाटर, ठीक है। एक्सप्लॉइट करना मतलब उसका शोषण करना, दोहन करना, ज़रूरत से ज़्यादा यूज करना, ठीक है। रिसोर्सेस इन इंडिया मतलब उसके जो संसाधन भारत में उपलब्ध हैं उसके बारे में बताया जा रहा है। प्राइवेट कंपनीज आर, अब ये तो आप समझ ही रहे हैं। ड्यू टू मतलब कारण, के कारण, ठीक है। आउटडेटेड लॉ, लॉ का मतलब कानून, आउटडेटेड मतलब बहुत ज़्यादा पुराना, ठीक है। आ जाइए अब इसको यदि रीअरेंज करना हो, रीअरेंज करके आपको एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना होता है तो हमारा आंसर क्या बनेगा। आइए आंसर की बात करते हैं, हमारा आंसर क्या बनेगा। तो हम लोग पहले नंबर पे रखेंगे प्राइवेट कंपनीज आर, क्या रखेंगे, ये हो गया हमारा पहला पार्ट, प्राइवेट कंपनीज आर. अब देखिए इस एम आर के बाद आप बचपन से जानते हैं क्या यूज़ करते हैं, वर्ब का I N G form use करते हैं, तो ये हो गया हमारा second part, private companies are, ठीक है। एक्सप्लॉइटिंग, किसका एक्सप्लॉइट कर रहे हैं भाई, ये ग्राउंड वाटर का, तो ये हो गया तीसरा, ठीक है। कहाँ पे, तो रिसोर्सेस, ये ग्राउंड वाटर का जो रिसोर्सेस है इसका कहाँ पे, भारत में, तो ये हो गया चार नंबर पे, ठीक है, ठीक है। अब ये दोहन कर रहा है भाई, उसका शोषण कर रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा यूज कर रहा है। क्यों यूज़ कर रहा है, तो ड्यू टू, अभी आ गया हमारा पाँचवें नंबर पे, किसके कारण, तो इस पुराने लॉ के कारण, ये हो गया नंबर सिक्स। इस तरीके से आपको इस सेंटेंस को अरेंज करके लिखना होता है। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से आगे चलते हैं। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, ये आपके मेंस में पूछा गया क्वेश्चन, एक 2020 का, एक 2017 का है, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या होता है, इस तरीके से आपके एग्जाम में मिस स्पेल्ड के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये मिस स्पेल्ड का जो सेक्शन है इसको हिंदी मीडियम का बच्चा ही बना सकता है। कैसे बनाएगा, आपको इसको देख के घबराने की ज़रूरत नहीं, आप ज़रा ध्यान से सुनिए हम क्या बोल रहे हैं। इसके लिए आपको क्या करना होता है, आप जो भी वर्ड पढ़ते हैं इंग्लिश का, जो भी वर्ड पढ़ते हैं, ठीक है, आपका प्रोनाउंसिएशन जो उच्चारण है वो सही हो या गलत हो, आप इसको भूल जाइए। ये बात हम विशेष रूप से ऐसे बच्चों के लिए बता रहे हैं जिनका हिंदी बैकग्राउंड है, जिनका इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक है। देखिए दस दिन में आपका प्रोनाउंसिएशन हम ठीक नहीं करवा सकते, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, तो जो कर सकते हैं वो हम आपको बता रहे हैं।
आपका प्रोनाउंसिएशन चाहे जैसा भी हो, अच्छा हो, गलत हो, ठीक है, बुरा हो, बहुत बुरा हो, कोई दिक्कत नहीं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, नर्वस होना नहीं है, कॉन्फिडेंस खोना नहीं है। क्या करना है, जो भी वर्ड आप जैसे भी पढ़ते हैं उसको वैसे ही पढ़िए, लेकिन उसके स्पेलिंग के साथ पढ़िए और स्पेलिंग को 10 बार, 20 बार, 30 बार लिखिए कॉपी में। इससे क्या होता है, जो, और जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरीके के पूछे जाते हैं वो सब साधारण साधारण वर्ड होते हैं, कोई बहुत टेढ़ा मेढ़ा डिफिकल्ट टाइप का वर्ड आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता। तो जो भी सिंपल सिंपल वर्ड आप यूज़ करते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, ठीक है, उसको बस उसके स्पेलिंग पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए। और जो लगे कि ज़्यादा डिफिकल्ट है थोड़ा सा रट्टा मार लो या उसको 10 20 50 बार लिख लो, कॉपी में लिख लीजिएगा, फिर वो आपके ब्रेन में सेट हो जाएगा। एक बार ब्रेन में सेट हो जाता है, फिर उसकी स्पेलिंग आपको जैसे ही कभी भी दिखाई देंगे आपसे ये क्वेश्चन बन ही जाता है, ठीक है। जैसे ये देखिए ना, ये ओकेज़न, अब ओकेज़न का स्पेलिंग क्या होता है भाई, O double C A S I O N, ठीक है, मतलब इसमें क्या करना था, सी को डबल कर देना था। यहाँ देखिए ये हॉस्पिटल लग रहा है आपको। अब ये देखिए ज़रा ध्यान से, हम सब लोग किसान से तो जुड़े हुए होते ही हैं, ठीक है। ऐसे बच्चे जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं, हिंदी बैकग्राउंड वाले होते हैं, तो कुछ ना कुछ किसानी से वो ज़रूर जुड़े हैं। नहीं भी जुड़े हैं तो आप याद कीजिए फर्टिलाइज़र अर्थात उर्वरक का नाम आपने सुना होगा, और उसमें आपको यूरिया और पोटास बहुत सुनने को मिलता है। ये वही तो है पोटास, ये देखिए P O T A S H बन गया कि नहीं पोटास, ठीक है, कितना सिंपल है। तो ऐसे ही साधारण साधारण शब्दों को आपको पकड़ने का प्रयास करना है और इन्हीं के आधार पे आप अपना सब इम्प्रूव कर सकते हैं मिस स्पेल्ट वाला। इसी प्रकार से इंजीनियर्स भी था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं। ये देखिए, ये जो आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है फिल इन द ब्लैंक्स का, ये क्या है भाई, तो ये ग्रामर का पार्ट है। इसमें क्या फिल करना है आपको, वर्ब का यूज़ करना है। वर्ब का कौन सा पार्ट, तो जो यहाँ ब्रैकेट में दिया हुआ है। जैसे आप किसी एक को उठा लीजिए, देखिए जैसे हम क्वेश्चन नंबर वन को यहाँ पे बनाने का प्रयास करें। क्वेश्चन नंबर वन में क्या है, जरा आप ध्यान दीजिए, ये क्या है, वॉज। अब वाज वर जो होता है, वॉज वर जो होता है, ये क्या होता है, इसका टेंस क्या होता है, इसका टेंस होता है पास्ट। तो इनका एक नियम है, क्या नियम है, किसी भी सेंटेंस में यदि पहला वर्ब पास्ट में हो, पहली क्रिया यदि पास्ट हो, किसमें हो, पास्ट, और पास्ट बोले तो वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो पहला वर्ब यदि पास्ट हो तो उसके बाद आने वाला सब का सब कैसा रहेगा, सब का सब रहता है पास्ट। पहला पास्ट तो सब पास्ट, नहीं जैसे एक टोकरी में सेब का टोकरी हो, सारे फ्रेश सेब हो, उसमें एक सड़ा हुआ सेब डाल दीजिए, सबको सड़ा देता है। ये वही काम करता है, ठीक है, ये वही काम करता है। तो ये पहला हो गया पास्ट, तो इसके बाद अब यहाँ जो वर्ब यूज़ करेंगे वो भी होगा पास्ट, अर्थात इसका टेंस भी क्या होगा, इसका फॉर्म भी होगा वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो बिलीव की जगह क्या हो जाएगा, हो जाएगा बिलीव्ड, क्या हो जाएगा, बिलीव्ड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। एकदम साधारण साधारण ऐसे ही कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने हैं और इन्हीं को पढ़ के आप पूरा का पूरा ग्रामर का सेक्शन ठीक कर सकते हैं।
बात समझ में आ गई। अब देखिए इसमें भी हमने आपको सेंटेंस का मीनिंग नहीं समझाया, सेंटेंस का मीनिंग हमने आपको नहीं बताया और बिना बताए भी आप क्वेश्चन बना ले गए। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो ग्रामर से आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब देखिए ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे पैसेज। अब जब पैसेज पूछा जाएगा तो पैसेज एक और पेज में होगा, इस तरीके से पैसेज होता है। ठीक है, छोटा सा पैसेज आपको गिवन होता है, स्टोरी बेस्ड होता है। अब जरा आप देखिए पैसेज से दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं किसी भी एग्जाम में, पहला डायरेक्ट और दूसरा इनडायरेक्ट। डायरेक्ट किसको कहते हैं? जिसके क्वेश्चन के स्टेटमेंट से रिलेटेड लाइंस आपको सीधे तौर पे पैसेज में दिखाई देता है, स्टोरी में सीधे तौर पे दिखाई देता है। इनडायरेक्ट उस क्वेश्चन को कहते हैं जिस क्वेश्चन से संबंधित लाइंस आपको पैसेज में, आपको स्टोरी में सीधे तौर पे दिखाई नहीं पड़ते, वो हिडन होता है, उसको समझना होता है। तो वो वाला आपके पीएससी के एग्जाम में शायद ही कभी एक आध क्वेश्चन दिखाई पड़े, अभी तक तो दिखाई नहीं पड़ता, एकदम सिंपल सिंपल आता है। तो यहाँ पे वो सारे बच्चे जो इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं, यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चन सही करके आएंगे। उनको टोटल अटेम्प्ट करना चाहिए, पैसेज का एक भी क्वेश्चन उनसे गलत नहीं होना चाहिए, नहीं होगा। ठीक है, छोटी छोटी बातों का ध्यान रखने से। दूसरा, ऐसे बच्चे जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं वो इसके सारे के सारे डायरेक्ट क्वेश्चन को उठा के बना सकते हैं, तो उनको इस पैसेज को देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है। कैसे नहीं है, आइए एक दो क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं और पढ़ के यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, good book provide, delight does a good book provide. ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए वॉट लगा हुआ है, वॉट लगा हुआ है, लास्ट में क्या लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क। तो आप उतना छोड़ दीजिए, आप इतना सिर्फ समझ लीजिए। क्या समझ लेंगे आप? आप यदि इतने को भी समझ लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, और देख लीजिए, why does the writer wander around the book shelves when he goes to a stranger's house. जब भी कभी ऑथर, मतलब जो इस कहानी का लेखक है, वो यदि कभी किसी अनजान व्यक्ति के घर पे जाता है तो उसका जो बुक का सेल्फ है, ये जो बुक वाली अलमारी है, उसको वो क्यों घूरता है, उसके जगह क्यों जाता है। ठीक है, इसके बारे में पूछा गया। ठीक है, why does the adventure of mind not pass away. अब देखिए इसको रिलेट करने के लिए हम आपको पीछे ले चलते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये देखिए एडवेंचर ऑफ माइंड मिला। ठीक है, एडवेंचर ऑफ माइंड मिल गया। ये देखिए नॉट पास अवे मिल गया, लाइन रिलेट कर गया कि नहीं, इसको कहते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन। ठीक है, अब ये देखिए व्हाट डिलाइट, ये आपको अभी थोड़ी देर पहले मिला था क्वेश्चन में, ये मिल गया। अर्थात कहने का मतलब ये है कि ये सारे के सारे क्या हैं, तो ये सारे के सारे हैं आपके क्या हैं भाई, तो ये सारे के सारे हैं आपके डायरेक्ट क्वेश्चन। यहाँ देखिए ये स्ट्रेंजर्स लाइब्रेरी, जब भी कभी जाते हैं, I wander around the book shelves to learn, देखिए लिखा हुआ है to learn what sort of a person the stranger is, मिल गया।
ये सारे के सारे डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो आप इसको, आपको कुछ नहीं समझ में आए, यदि आप इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं तो आप इसको आसानी से अच्छे तरीके से अरेंज करके लिखें, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। यदि आप हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, एकदम कुछ समझ में नहीं आता तो भी आपको नंबर मिलेंगे। आप क्या करेंगे, आप सीधा इसे लाइन ही को यहाँ से उठा के यहाँ से लिख दीजिए, कम से कम यहाँ तक आप लिख दीजिए, ठीक है, तो भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अब इनके अलावा भी कुछ और क्वेश्चन आपके एग्जाम में पैसे से रिलेटेड दिए गए होते हैं। यहाँ पे देखिए ये वाला जो सेक्शन है थोड़ा सा आपके लिए डिफिकल्ट है। जैसे ये देखिए सिनोनिम पूछ लिया गया किसका, डाइवर्जेंस का, ठीक है। अब ये थोड़ा सा उल्टा पूछा है, थोड़ा सा उल्टा कैसे पूछा है, तो डाइवर्जेंस का सिनोनिम बताना है, find the synonyms of divergence from the passage. मतलब इसका, इस वर्ड का जो सिनोनिम्स है, इस वर्ड का जो सिनोनिम्स है, इस डाइवर्जेंस का जो सिनोनिम्स है, इसको आपको ढूंढना है जाके पैसेज में। आ-, आम तौर पे जनरली सामान्य तौर पे इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं होते। जनरली आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन दिए होते हैं उसमें पैसेज में जो वर्ड दिया होता है उसको यहाँ पे मेंशन किया जाता है और पूछा जाता है कि इस वर्ड का पैसेज में क्या मीनिंग यूज़ किया गया है, ठीक है, या पैसेज के अकॉर्डिंग इस दिए गए वर्ड का सिनोनिम्स बताइए, लिखिए, तो वो आपको बताना होता है, लिखना होता है, ठीक है, सिंपल होता है। इसी प्रकार से ये स्टेंच। अब देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों को इसका मीनिंग पता होना चाहिए। जैसे स्टेंच का मतलब होता है दुर्गंध, स्टेंच का मतलब क्या होता है, दुर्गंध। डाइवर्जेंस का मतलब क्या होता है, रहस्य उजागर कर देना, बतला देना। आइए इससे रिलेटेड अब इसका जो सिनोनिम एंटोनिम का क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको हिंदी मीडियम के बच्चों को भी छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सबसे आसान सा सेगमेंट होता है और आप सभी बच्चे बना के आ सकते हैं। आइए अभी हम इसके यहाँ पे इसका एक झलक दिखाते हैं। तो देखिए स्टेंच का मतलब क्या था, बदबू, गंध, दुर्गंध। अब इसका अपोजिट बताना था हम लोग को। ये देखिए फ्रेग्रेंस मतलब सुगंध, मिल गया कि नहीं मिल गया। डाइवर्जेंस जो था उसका मतलब था रहस्य उजागर करना, बतलाना। अब इससे रिलेटेड देखिए कहीं पे वर्ड होगा एडवेंचर ऑफ लाइफ, ब्यूटी, ठीक है, इससे रिलेटेड वर्ड कहीं ना कहीं होगा। तो इस तरीके से आप इन क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, ठीक है। डाइवर्जेंस नहीं दिख रहा है अभी, चलिए नहीं दिख रहा है, आप देख लेना, ठीक है। इस तरीके से एकदम आसान सा ये पूछा जाता है। चलिए अब पैसेज के बाद हम लेकर चलते हैं आपको प्रेसिस में। देखिए ये वो सेक्शन है जहाँ पे हिंदी मीडियम का बच्चा अटेम्प्ट नहीं करता, जहाँ पे हिंदी मीडियम का बच्चा अटेम्प्ट ही नहीं करता, और ये वो सेक्शन है, ये वही सेक्शन है जहाँ पे इंग्लिश मीडियम का बच्चा अटेम्प्ट तो करता है लेकिन उसके मार्क्स कम आते हैं। सबसे पहले कि प्रेसिस को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या होता है, तो आपको वर्ड काउंट करना होता है। क्या करना होता है, तो आपको वर्ड काउंट करना होता है। जैसे ये प्रेसिस आपको दिया हुआ है, ये प्रेसिस कब का पूछा गया है, तो ये इसी साल का प्रेसिस है, ठीक है।
तो ये जो प्रेसिस है, ये प्रेसिस आपको पूरा का पूरा गिवन होता है और ये जो प्रेसिस आपको गिवन होता है इसके वर्ड को आपको काउंट करना होता है और जो भी इसके वर्ड आते हैं, शब्दों की संख्या जितनी भी होती है उसके 1/3 में आपको इसको लिखना होता है। अब आप गलतियां करते कहाँ पे हैं? तो हिंदी मीडियम का बच्चा जिसका इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक हो वो प्रेसिस ना लिखे, वो प्रेसिस लिखेगा तो उसका पूरा का पूरा सब गलत ही होगा, ठीक है, क्योंकि उनको सेंटेंस फ्रेम करने नहीं आता। पहली बात कि अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होती, यहाँ पे आप पीट जाते हैं। दूसरी बात कि मैक्सिमम टाइम में देखिएगा कि इसका जो टाइटल पूछा जाता है वो टाइटल हम सबों का गलत होता रहता है, ठीक है। तो यदि आप कॉन्फिडेंस है, एकदम इजी लेवल का हो, देन आप उसका टाइटल लिखिए, आपको थोड़ा भी सस्पिशन हो छोड़ दीजिए। आप कहाँ पे कंसंट्रेट कीजिए, उसके बॉडी पे। कहाँ पे? उसके बॉडी पे। अब देखिए आपसे गलती कहाँ पे होती है। आप में से मैक्सिमम बच्चे चाहे हिंदी मीडियम के हों या इंग्लिश मीडियम के हों, ऐसे सभी बच्चे जो प्रेसिस राइटिंग जानते हैं, प्रेसिस लिखते हैं, वो कहाँ पे गलती करते हैं? तो ऐसे बच्चे मैक्सिमम टाइम, मैक्सिमम जितने भी बच्चे अटेम्प्ट करते हैं उन बच्चों का एक हैबिट होता है। क्या हैबिट होता है? इसमें जितने भी वर्ड आपको दिए गए हैं, आप में से मैक्सिमम बच्चे जो भी प्रेसिस का आंसर लिखते हैं प्रेसिस राइटिंग में, मैक्सिमम टाइम 99% केसेस में आप सब लोग क्या करते हैं, इसी के वर्ड्स को उठाते हैं, इसी के सेंटेंस को उठाते हैं और एज इट इज़ आप यूज़ कर लेते हैं। दोस्तों यही कारण है कि आप इंग्लिश मीडियम के बच्चे हो के भी, आपकी इंग्लिश अच्छी हो के भी, ठीक है, आप प्रेसिस राइटिंग लिखते तो हैं बट आपका स्कोर नहीं बनता, ठीक है, आपका स्कोर यहाँ पे अच्छा नहीं बन पाता। अब आपको क्या करना चाहिए, आप इसका जो भी प्रेसिस लिखते हैं, ठीक है, यदि आपको प्रेसिस लिखना आता है आप बेशक लिखिए, लेकिन आप जो भी प्रेसिस में लिखेंगे वो क्या होना चाहिए, आपके अपने शब्दों में होना चाहिए। इस बात को गौर फरमाइएगा, इसको नोटिस कीजिए, ध्यान दीजिए इस पे। आप यहाँ भी अच्छा स्कोर ला सकते हैं, कंडीशन एक ही है, जो भी प्रेसिस आप लिखें आप उसको अपने शब्दों में लिखने का प्रयास करें, आप इसको अपने शब्दों में लिखने का प्रयास करें, या आप यदि इसको अपने शब्दों में लिखेंगे तो आपको एक बेहतर स्कोर मिलता है, ठीक है। और आपका जो प्रेसिस होता है उसको पढ़ के आपका जो एग्जामिनर है वो खुश होता है, उसको लगता है कि बच्चे ने अच्छा अटेम्प्ट किया है, इसको अपने शब्दों में लिखा है। लेकिन फिर वही बात हम आपको फिर से रिमाइंड करवाते चले, आप लोग जो प्रेसिस लिखते हैं ऐसे कुछ बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो इसमें अपने शब्दों का प्रयोग करते हैं, लेकिन फिर वो सेंटेंस भारी भरकम लिखेंगे। भाई आप सेंटेंस छोटा छोटा लिखिए, बड़ा सेंटेंस लिखते हैं ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होते हैं, या भारी भरकम शब्दों का प्रयोग करते हैं तो फिर उसका मीनिंग एग्जामिनर को नहीं आएगा, वो सीधा काट के क्रॉस करके निकल जाएगा।
ठीक है, बात समझ में आई। तो छोटे छोटे सेंटेंसेस का सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग का प्रयोग कीजिए, उसमें काटा पीटी मत कीजिए। अब यहाँ से थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं, जो कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछा जाता रहता है, कभी आता है कभी नहीं आता है। जैसे इस बार डिग्री पहली बार पूछ लिया गया, ठीक है, डिग्री ऑफ कंपैरिजन इस बार 2021 में पहली बार पूछा। प्रोनाउन से क्वेश्चन पहली बार देखने को मिले, ठीक है, 2018 के पहले भले ही आता रहा हो, लेकिन 2018 के बाद से कभी भी आज तक ये नहीं दिखाई पड़ा। अब ये पहली बार प्रोनाउन से क्वेश्चन देखने को मिला है। अब आइए इस तरीके का क्वेश्चन बार बार फ्रिक्वेंटली, अर्थात 2020 में, 19 में, 18 में भी इसे क्वेश्चन, इस पैटर्न के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। इसमें देखिए जो बोल्ड लेटर में वर्ड आपको दिखाई दिया है या अंडरलाइन किया हुआ जो वर्ड होता है, इसका आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच चेंज करके यूज़ करना होता है। जरा आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे गौर फरमाइए। अंडरलाइन किए हुए वर्ड का आपको किस रूप में यूज़ करना है, तो वर्ब के रूप में यूज़ करना है। यहाँ पे ये किस रूप में है, ये नाउन के रूप में है। क्यों? क्योंकि ये हिज क्या है, पॉसेसिव एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव के बाद क्या होता है, नाउन, तो ये है नाउन। अब आप जरा आइए इसी का हम आपको बना के दिखाते हैं, ठीक है। आप इसको कैसे बनाएंगे, तो आप इसके जगह लिखेंगे his catch made his team win, मतलब उसका जो कैच था, वो जो उसका कैच था उससे उसकी टीम जीत गई, इसने इसकी टीम को जिता दिया। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब आप इसका आंसर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ठीक है, हम आंसर लिखेंगे he he caught the ball, he caught the ball which made his team win, which made his team win. देखिए पूरा का पूरा सेंटेंस देखिए, ही कॉट द बॉल, उसने बॉल को क्या किया, कैच किया। ठीक है, अब कैच का पास्ट टेंस हो गया, कैच का यूज यहाँ पे वर्ब के रूप में हो गया, छोटा सा सेंटेंस बना, फिर उसको कनेक्ट कर दिया हमने किससे, रिलेटिव प्रोनाउन से, कंजक्शन से, which, which made his team win. अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ जो कॉट हमने लिखा उसका टेंस क्या है, पास्ट, इस मेड का टेंस क्या है, पास्ट, टेंस भी करेक्ट और सेंटेंस भी करेक्ट। बात समझ में आई। और इस कैच का प्रयोग भी हो गया नाउन के जगह वर्ब के रूप में। ऐसे आपको इसका आंसर करना होता है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे भी आप में से बहुत सारे बच्चे गलतियाँ करते हैं और बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे समझ में नहीं आता। बहुत सारे बच्चे हिज कैच बॉल लिख देंगे, ठीक है, ही कैच बॉल लिख देंगे, या यहाँ पे फिर आप टेंस में गलती कर बैठते हैं। यदि आपका सब कुछ ठीक होता है तो यहाँ पे जब आप इसको वर्ब में कन्वर्ट करते हैं तो टेंस में गलती कर बैठते हैं। बात समझ में आई। इसीलिए हमने कहा कि छोटे-छोटे सेंटेंसेस का आपको प्रैक्टिस करना है, या थोड़ा बहुत छोटे-छोटे ट्रांसलेशन के सेंटेंसेस आपको बना लेना है यदि आपकी इंग्लिश वीक है तो। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आए, इस आखिरी सेक्शन में आए हम लोग। यहाँ पे देखिए, इसमें आपको क्या करना है, ये फ्रेज आपको गिवन है और ये फ्रेज है नहीं, ये होता है आपका फ्रेजल वर्ब। क्या होता है, ये होता है फ्रेजल वर्ब। जैसे गेट अलोंग, गेट अलोंग का मतलब होता है बी फ्रेंडली, मित्रवत होना। ठीक है, मित्रवत होना। अब ये ले ऑफ का मतलब क्या होता है, कोई काम बीच ही में छोड़ देना।
ठीक है, स्टॉप वर्किंग या stop something which you usually continue, ठीक है, जो आप सामान्य तौर पे कंटिन्यू करते हैं करते हैं जिस काम को, उसको बीच में छोड़ देना, ये इसका मीनिंग होता है। अब आपको इसको भी क्या करना होता है, इस पे भी आपको सेंटेंस बनाना होता है। क्या बनाना होता है? सेंटेंस बनाना होता है। अब गेट अलोंग का मतलब क्या होता है? मित्रवत हो जाना, ठीक है, बी फ्रेंडली। अब कैसे बनाएंगे? He he gets along, he gets along very soon with anyone, he gets along, he gets along with anyone very soon या वेरी सून विथ एनीवन, ठीक है, आप दोनों लिख सकते हैं, दोनों का दोनों सही है। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से हम लोग इसको बनाते हैं और आप ऐसे ही छोटे-छोटे बातों का ध्यान देकर आप अपने इंग्लिश के स्कोर को इम्प्रूव कर सकते हैं। छोटे-छोटे मिस्टेक्स को रोकिए और छोटे-छोटे पॉजिटिव चीज़ों को आप अपने अंदर समाहित कीजिए और ऐसा करके आप अपना सिलेक्शन तय करवा सकते हैं, आप अपने मेंस में इंग्लिश के स्कोर को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ हम आपको यहाँ पे फिर से एक बार रिमाइंड करवाते चले कि ये जो हम लोगों का फ्री मेंस का टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट हो रहा है, ये जो हम लोगों का फ्री मेंस का टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट हो रहा है, ये कब से स्टार्ट हो रहा है? 18 सितंबर से 30 अक्टूबर तक ये चलेगा। और उसके पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, तो उसके पहले फिर से हम लोग फ्री में वीडियो सीरीज़ आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें हम लोग आपको ये सिखाने जा रहे हैं, सिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि आप अपना मेंस का पेपर कैसे लिखेंगे, कैसे आप मेंस में बेहतर answer writing कर सकते हैं, कैसे मेंस में बेहतर स्कोर आप ला सकते हैं। अब ये जो फ्री वीडियो सीरीज़ है ये कब से स्टार्ट हो रहा है, तो ये स्टार्ट हो रहा है आपका 1 सितंबर से। कब से स्टार्ट हो रहा है? ये स्टार्ट हो रहा है 1 सितंबर से। कब तक चलेगा? तो ये चलेगा 10 सितंबर तक। कब तक चलेगा? तो ये चलेगा 10 सितंबर तक। दोस्तों बात समझ में आ गई? आशा करते हैं कि ये बातें आपको समझ में आई होगी और आप इन चीज़ों से बेनिफिटेड होंगे, आप इन चीज़ों से बेनिफिटेड होंगे, ठीक है। तो चलिए चलते चलते लास्ट में हम लोग खुद से एक प्रॉमिस करें। क्या प्रॉमिस करते हैं भाई? जीतेंगे हम ये वादा करो, जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज़्यादा करो, जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज़्यादा करो, किस्मत रूठे तो रूठे, किस्मत रूठे तो रूठे, किस्मत रूठे तो रूठे, हिम्मत ना टूटे, हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो। तो इसके आगे की चीज़ों के लिए हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।